तो guys, WWE ने दो बड़े NXT Superstars के नाम में changes किये हैं इसके अलावा WWE Superstars के नामों में भी changes किये गए हैं तो वो कौन Superstars हैं, मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ तो शुरूर से लेकर लास्त तक इस वीडियो को जरूर देखना तो guys, इसमें सबसे पहला नाम आता है केसी केटन जारो का जिनका नाम change करके अब रग दिया गया है कटाना चांस अब इसमें दूसरा नाम आता है केली रे का जिनको अब WWE इंटेड्यूस करेगी अलबा फायर के नाम से तो guys, इसमें wrestlers के नाम change करने का मौसम WWE के अंदर को जादा ही चल रहा है सबसे पहले यार यह background में जो भी noise चल रही है उसको ignore करना इससे पहले भी WWE के अंदर wrestlers के नाम change हुए हैं और अभी तो यार recently change हुआ है Austin Theory का नाम change कर दिया गया है और अब उनके आगे से Austin को हटा कर केवल theory रख दिया गया है और अब उनको WWE केवल theory से ही introduce करेगी अब इसके पीछे की वज़ा Stone Cold Steve Austin हो सकते हैं क्योंकि यार वो WWE के बड़े legendों में शामिल होते हैं इससे पहले भी यार Nikki Cross का नाम change करके निकी ASH रखा गया था और यार मैं confirm तो नहीं हूँ बट वीर महान का नाम भी change कर दिया है WWE ने वीर महान का नाम अब केवल वीर रख दिया गया है इससे पहले यार वो जिंदर महाल के साथ में जब टीम अप करते थे तब उनको वीर से ही introduce किया जाता था WWE के अंदर तो अब उन्हें फिर से वीर के ही नाम से introduce करेगी WWE अब यार ये वीर महान के नाम change वाली जो news है वो सही है या गलत है मेरी प्लीस कमेंट में ज़रूर बताना वीडियो अच्छे लगी हो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना